आप लाइफ सिटीज देख रहे हैं पैंशनर्स के लिए लाइफ सर्टिफिकेट सबसे जरूरी दस्तावेजों में से एक होता है आप लाइफ सर्टिफिकेट को कई तरीकों से जमा करते हैं ट्रेजरी, बैंक की शाखा, कॉमन सर्विस सेंटर और पोस्ट आफस में जाकर आप लाइफ सर्टिफिकेट को जमा कर सकते हैं पेंशनर्स को अपनी पेंशन को पाते रहने के लिए हर साल 30 नवेंबर तक अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा करना होता है लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने से पता चलता है कि पेंशन पाने वाला व्यक्ति जीवित है या नहीं इसलिए सर्टिफिकेट जमा कराने के बाद ही उनको आगे की पेंशन जारी की जाती है चुकि इस महीने की आखरी तारीख को लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने की आखरी तारीख खत्म हो रही है इसलिए बैंक को पोस्ट आफिसों में बुजर्गों की भीड बढ़ने लगी है लेकिन इसके साथ उन बुजर्गों की जो शरीर से लाचार है परिशानी भी बढ़ गई है अब ऐसे बुजर्गों की परिशानी को देखते हुए डाक विभाग ने घर जाकर दिजिटल प्रमान पत्र देने की व्यवस्था की शुरुवात कर दी है विभाग 70 रुपए में घर घर जाकर बुजर्गों का दिजिटल जीवन प्रमान बनाएगा इससे डाक घरों में जीवन प्रमान पत्र बनवाने आने वाले बुजर्गों की परिशानी कम होगी दाक विभाग ने नोटस जारी कर असमर्थ, लाचार और दिव्यांग पेंशन धारियों को घर जाकर जीवन प्रमान पत्र देने की सुवधाश शुरू कर दी है मोबाईल नमबर 9341506321 पर कॉल करके घर बैठे डिजिटल जीवन प्रमान बनवा सकते हैं शुरवात में कुछ डाकियों को यह काम दिया गया है, सफल रहने के बाद सभी जग घर जाकर डिजिटल जीवन प्रमान बनाने का काम होगा इसके साथ ही जीपिओं में निशलक डिजिटल जीवन प्रमाण बनाने की विवस्था भी रहेगी सभी प्रधान डाग घरों में वीलचेर की विवस्था कर दी गए है इसके अलावे जीपिओं बाकिपुर और लोहिया नगर डाग घरों में बुजुर्गों का जीवन प्रमान पत्र बनाने के लिए दो काउंटर अलग से बनवा दिये गए हैं। जीपियों में पेंशन के लिए जीवन प्रमान पत्र बनवाने आने वाले बुजुर्गों के लिए अलग से 10 से अधिक कुर्सिया लगा दी गई हैं। कुर्सियों के साथ टेबल भी रखा गया है जिस पर बुजर्ग फॉर्म भर सकेंगे बुजर्गों को पीने और हाथ धोने के लिए पानी की भी व्यवस्था कर दी गई है ऐसी व्यवस्था से कई ग्रामी खुश नजर आ रहे हैं उनका कहना है कि अगर पहले से यह व्यवस् रहे हैं तो पेज को लाइक करें साथी साथ हमें ट्विटर पर जरूर फॉलो करें धन्यवाद